नमश्वार दोस्वों आप शिवी का बहुत बहुत शुवागते दोस्वों आप शिवी को बता दें कि आपके इशाथ एक दिवी शक्ती घुम रहा है एकदम वीडियो को दिमाग शांत करके देखना क्यों कि दोस्वों आप शिवी के जुनकाल में होने वाला है कल्यूक का शबशे बड़ा चुमतकार जी हाँ दोस्वों दर्ती पर पहली बार इशाथ चुमतकार होने जा रहा है जी हाँ दोस्वों इन्हें देखकर आपको अपने आँखों पर यकिन नहीं होगा लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि आज शाम के पांच बज़कर 20 मिनिर के बाद आप शिवी का पूरा जीवन बदनने वाला है और इन्हें बदनने से दुनिया की कोई भी ताकत रोकने शक्ती बशर्ते हम आप शिवी को यह बाद बताना चाहेंगे कि आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मेश मत किजिएगा जी हाँ दोस्तों आप शिवी को बता दे कि अपने जुनकाल के थोड़ा शब महत पुश्व में निकाल कर इन अगर आप अर्थ तक देख लेंगे तो दोस्तों आज शाम के 5 बज़ कर 20 मिनट के उपरांद आप शिवी को कोछ इसे शंकेत मिलने वाले हैं जिनसे आप शिवी का जीवन बिल्कुल ही चकमग जाएगा बिल्कुल ही जगमगा उठेगा जिहां दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि पिछले जीवन में आपने बहुत ज़्यादा कश्ट जेले हैं बहुत ज़्यादा निराश हुए हैं जिहां दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद आपको उतना शफलता नहीं मिला है जिनकी आप भागिदार थे लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दी कि अब आपका वश में जा चुका है आप शबी को बता दी कि अब इश्वर का एक दिव शक्ति आपके शाहत है जिनके कारण दोस्तों आपको हर जग हो पर वाद दिशा प्राप्ट होगा जिने में आपको लाब की प्राप्टी होगी जिहां दोस्तों आप शवी को बता दे कि आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और दोस्तों सुरू से लेकर अंतर तक ध्याश दिखिएगा दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके आने वाले शमे की एशी बखान करने वाले हैं जिनें जान कर आपकी रौंग्टे खड़े हो जाएंगी जिहां दोस्तों इनमें वो शच्चाई है जिनें आप कभी भी नलेंदाज नहीं कर शकते हैं जिहां दोस्तों और ये आपकी जिवनकाल के लिए एक वर्दान से कम नहीं है फुशे पहले दोस्तों सरपर्दम जो भी महावली हनुमान जी के सच्चे भकते हैं चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर्शलेट कर दें जिहां दोस्तों और वीडियो को एक पैराश लाइक करके कमेंट बुक्स में सच्चे मन से जै हनुमान जरूर लिखिएगा दोस्तों महावली हनुमान जी का अश्यमेश्रबाद आप शिवी को पराप्त होगा जी हां दोस्तों और आपके जिउनकाल में अब जो बड़ी घटना होने वाली है दोस्तों जानकर शबी दुष्मनों के भी होस उड़ जाएंगे जी हाँ दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में पिछले समय जो भी घटनाई हुई है दोस्तों उनमें आपने बहुत ज़्यादा मेहनत किये हैं दोसों आप कभी भी इश्वर के मामले में पीछे नहीं रहते हैं हर छेतर में आप भक्ती भाव से ही जुड़कर कारियों को करते ही जिहां दोसों चाहे कितनी भी मुश्किल पस्ति पिछले समय में आपके जुनकाल में आई है लेकिन दोसों आपने कभी भी हिम्मत नहीं हार है बश महाबली हनुमान जी के उपर विश्वास करके अपने कारियों पर डटे रहे हैं जिहादोसों और अब वक्त आ चुका है जब महाबली हनुमान जी का दिव शक्ति आपके शाथ है जिहादोसों महाबली हनुमान जी आकिर कब हमारे जोनकाल के शारे दुख दूर हो जाएंगे आकिर कब हमारे जोनकाल के हमारे हक के जोवी फल है हमें वह कब मिलेगा जिहां दोसों आपने अपने वह मुश्किल पस्तिती में हर्मान जी को नहीं छोड़ा है जहां लोग एक से एक महत्पुन कारी को कि अब के शारी बिगड़े शीबिगड़े कारें बनने वाले है दोस्तों शमार में भी मान शमान बढ़ने वाले जहां पर लोग आपको न्कारते थे दोसों वहां पर आपके नाम का बुलावा आने वाला है जिउनकाल Undo दोस्तों आपको हरे केशी शमय में बिजय मिलने वाला है जिनमें लोग कभी सोच नहीं सकते थी जिहां दोस्तों और अब आपकी जुनकाल में जो बड़ी तरक्की मिलने वाली है दोस्तों जानकर शारी दुश्मनों के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगी वो लोग कि आखिर इनके जुनकाल में एशा चमतकार क्यों हो रहा है आखिर क्या इन्हें हाथ लग गया है जो इनके जुनकाल में रातों रात इतनी बड़ी जीवनकाल में इनको शुभलताई मिल रही है दोस्तों देखकर वो लोग बरदाश नहीं कर पाएंगी और आप शिबी के कुछ ना कुछ इसे शड़ेंतर जरूरी बनाएंगे प्रण्दों दोस्तों हम आप शिबी को बता दे कि बापको चिंता करने की आवशित्ता नहीं है महाबली हनुमान जी आपके जुनकाल में प्रशन है आपके आपको जो दिवी शक्ती परदान किये है दोस्तों यह जुनकाल में महाबली हनुमान जी का जो अशिरवाद आया है दोस्तों इनसे आपको हर छित्रों में लाप की शाथ साथ कई इशे लाप की राश्ते मिलेंगी जोकि दोस्तों आपके आर्तिक चत्ति को शुधार देगा जिहां दोस्तों पिछले कई शे में से आपके जुनक आखों में उर्जा की चमक बढ़ जाएगी जिनसे दोस्तों हर बूरे कारियों को आप अपने आखोंशी देख पाएंगी और हर अच्छे कारियों को आप पहले ही आँकलन कर लेंगी कि यह कारे आपके लिए शही है लेकिन दोस्तों हम आप शिपी को बता दी कि जहां पहले ही आपके इशाथ घुम रहे हैं तो दोस्तों ऐसे में आपको बिलकुल ही लपरवाही नहीं करना है दोस्तों बहुत शारिशी लोग हैं जब उन्हें यह शंकेत मिलता है कि इशवर अब हमारे शाथ है अब तो हमें कोई भी कारी करने की अवशक्ता नहीं है जिहां और वह अपने शारे कारी को छोड़ कर घर में ही बेट जाते ही दोस्तों एशा करने वाला व्यक्ति जिवनकाल में आगे चल कर मुर्ख बन जाता है कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि इश्वर हमारे जिवनकाल में हमारे कारियों को नहीं करते ही उनका दिवी शक्ति हमें रास्ति दिखाते ही जी हां दोसों और उन रास्तों पे हमें ही चलना होता है अगर हम चलते ही तो दोसों हम मंजिल को प्राप्त करते ही और जो व्यक्ति एश्य बातों को रिंदाज करता है लपरवाही करता है कि उनके श्यूनकाल में इश्वर का श for adjustments , जैब इश्वर का दिविश्क्ति आपके शाथ है महाmbली हरुमान जी का आशिरवाद आपके शाथ है तो दोस्तों अब आपको मन लगा कर हरकारियों में कार्य करना हैं इनसे दोस्तों आप शिंवी को बता दी कि आप जो भी कार्य करेंगी उन में आपको शफलता की प्राप्ति होगी, आपकी हर जगों में प्रशुन्चा होने वाली है, और इनी कारियों की कारण आपके शमाज में भी मान समान बढ़ने वाले हैं, शादि साथ दोस्तों आपको बता दें, कि आपकी आर्तिक सिद्धी भी मजबुत होगी, और जो भी आप क कारियों को कर रहे थे दोस्तों, पिछले कई शमेशे और वहा कारी पूरा नहीं हो रहा था, दोस्तों वे शारे कारी पूरी हो जाएंगे, जिहां दोस्तों, पिछले शमेशे जो भी आपके अधूरे पड़े कार थे, जो भी आपके अधूरे शपने थे, दोस्तों ये शंतान प्राप्ति के भी योग आपके जुनकाल में बन जाएंगी तो दोस्तों अपने कारियों शी आप बिल्कुल ही पीछे ना हटें, अपने कर्म शी आपको पीछे बिल्कुल भी नहीं हटना है, महाबली हनुमान जी कहते ही कि तुम्हारे कर्मों का फल तुम्हें मैं जात होता है जहां दोस्तों, महाबली हनुमान जी का दिभी शक्ति के शाह्त है, तो दोस्तों यशे में आपको महनत भरपूर करना है. जिहांँ, दोस्तों हम आप शिप्रखों को बता दे कि आपने पिछले श्में के बहुत ज्यादा पिशे क् स about कि Vouा दो पर अढ़े ऑच्छी कर्मों का फल अब आपको महावली हरिमान जी एक दिवेशकति के पुधारन पर दे रहे हैं जी, हाँ दोस्मों महावली हरिमान जी का दिवेशक्ति आपके इसाथ तो दोस्तों अब आपके जुनकाल में आपको बहुत शारी श्रफलताई मिलने वाली है लेकिन दोस्तों इनके शाती शात यह श्यमें आपको शत्रों से बचना होगा क्योंग दोस्वों गरहों में ही देख लीजिए अगर अच्छा गरह है तो दोस्वों बुरा गरह भी है जिहादोस निशी परकार इंशानों में भी है अगर अच्छे इंसान है तो बुरे भी इंसान है हमें बश बुरे लोगों शे बच कर रहना है और अपने कारियों पर ड कि शही समय पर शही कारे करना अच्छे का प्रतिक है और गलत समय पर शही कारे करना भी बुरी का प्रतिक है इसलिए दोस्तों आपके जुनकाल में अब आपको जो भी लाब के मोके मिलने वाले हैं दोस्तों उनमें आपको कारे करना है इनसे दोस्तों आप शिबी के जुनकाल शतरक और शमल कर भी रहना होगा जी हां दोस्तों तो दोस्तों अब आपके हर कारियों में एक अलग ही उर्जा होगी अब आपके हर कारियों में एक अलग ही देखने का नजरिया होगा, जिसे दोस्तों आपका हर कारी बनता जाएगा, शमाज में आपकी इज़त इस परकार बढ़ेगी, कि दोस्तों देखते ही देखते शबी दुश्मन भी आपके दोस्त बनने लग जाएंगी, जिहां दोस्तो जो लोग आपको पिछले शमेशे बहुत ज़्यादा बुरा कहते थी दोस्तों यश में उनके भी मोशे आपके लिए अच्छे शब्द निकलने वाले हैं कि दोस्तों आपको बता दें कि आप अब शवी बुरायों को छोड़ कर अच्छे रास्ते पर चलने वाले हैं महाबली हनुमान जी का दिब अशपर्ष आपके शाथ है तो दोस्तों इन से आपके हर छेत्रों में आपको शवी इर्ष्या की भावना शमाप्त हो जाएगी और दोस्तों हमेशा आप भक्ति पूर्ण माहौल में महाबली हनुमान जी को याद करेंगे और शारे कारे आप शपल करते हुए अपने जिवन काल में आगे बढ़ते रहेंगे जो भी आपके दुर भाग्य है वह या शमे शो भागय में बदनने वाला है जिन कारियों में आपको पिछले शमे शपलताई मिली थी तोस्तों उन कारियों में भी आपको शपलताई मिलने वाली है शादि शाद दोस्तों आपको बता दे कि पिछले श्रमी आपकी जुनकाल में बहुत शारिशे दुश्मन थे जो कि आपको बहुत ज़्यादा घात किये हैं, बहुत ज़्यादा धोके दिये हैं, बहुत ज़्यादा आपकी कारियों में अर्चने, मुश्किले पैदा की है खुद उस गटे में गिरेगा जिआँ दोस्ओं अब आपका कोई भी चाकर भी कोई नुक्षान नहीं कर शकता क्योंकि महावली हरुआन जी का दिव्य शकती की आपके शाथ है जिआ दोस्ओं आपको चिंता करने की कोई आउशक्ता नहीं है बशर्ती अब आपको अपने मेहनत में वही लगना रखना है अब आपके अपने कार्यों में वही शंगर्ष रखना है जिसे दोस्तों आपने पहले रखा था जिया दोस्तों पहले बश आपकी जुमकाल में शपलताएं के लिए कोई रास्ते नहीं मिले लेकिन दोस्तों अब आपको शिफलता पाने के अनेक रास्ते होंगी जिस छेतर में आप जाएंगी उनमें आपको एक नई दिशा प्रारम होगी उनमें आपको एक नई दिशा एशा मिलेगा जो आपके जीवन को शुक के बहुत बड़े छेतर मिले जाएगा जिनसे आपको शुक के हर उक च्छन मिलने वाला है जो एक व्यक्ति चाहता है जिहां दोस्तों हर एक जूनकाल में व्यक्ति को पेशे चाहिए घर चाहिए गारी चाहिए बंगले चाहिए लेकिन दोस्तों वो मेहनत करके शबकुछ हासिल नहीं कर पाते ही लेकिन दोस्तों अगर इश्वर क दिव शक्त उनके शाथ हैं तो दोस्तों कोई भी stacked श्पना च्छन में पूरा हो जाता है जिहां दोस्तों और आब आपके भी जुनकाल में कुछ इसा ही आपको देखने को मिलेगा देखकर दोस्तों आपको आगों पर यके नहीं होगा लेकिन दोस्तों हम आप शिप को बदा दी कि आपके कर्म है पिछले समी के कर्म है जो कि दोस्तों यह श्में आपको मिल रहे हैं दोस्तों पिछले करिश में से आप इश्वर के परति निरंतर बिश्वास कर रहे थे इश्वर से हमेशा प्रात्ना कर रहे थी कि इश्वर हमने शिब आपको ही अपना शमजा है बागे यहाँ पर कोई अपना नहीं है जी हाँ दोस्तों जैसे कि आपको पिछले शिमें दोखा मिला था दोस्तों उन्हों में आप बहुत ज़्यादा निराश होकर हमेशा महाबली हनुमान जी यही गुजारिश कर रहे थी कि है हनुमान जी अब हमारे जुनकाल के शारी शमजाओं को दूर कर देजी हम अब बहुत ज़्यादा परिशान हो चुके हैं हमें रास्ते नहीं दिखाई दे रहे हैं अब आगे क्या करना है अब हाप ही हमें कोई मार्ग दश्न देजी तो दोस्तों हम आप शि कर देंगे और जो भी आपके कष्ट आपके पिजले कईस्च में से जुनकाल में चरहे हैं वे शारी कष्ट तो दूर करेंगे लेकिन दोस्तों शमलना आपको अवशी है जिए हां दोस्तों आपको अपने कारियों की पर तो बिल्कुल भी नहीं होना है क्यों महाबली हनुम आपको एक बहुत बड़ा वर्दान दिये हैं महाबली हनुमान जी के श्रिवाशे अब आपके जुनकाल में आपको शारे बातों को लेकर ध्यान देना है जैसे कि दोस्तों आपको अपने श्वास्त की परती अब सजग रहने के आउशकता होंगी जिहां दोस्तों अगर ही तरिकेशे कारे नहीं कर पाएंगी जिहां दोस्तों और एक भी कारे चुट गया तो दोस्तों आपके जुनकाल में आपको बहुत ज्यादा बुरा लगेगा जब आपके पास कोई शाधन नहीं था तो दोस्तों आपने बहुत ज्यादा मेहनत किये हैं और जब आपके पा पर देना है और आपको शपलता मिले तो खुच भी होना है लेकिन दोस्तों इन शबीक बावजूद आपको उपनी जुनकाल में एक और बदलाव करना है कि जब आपके जुनकाल में शारिष चुकश्विवदाये आपको मिल जाई तो दोसों इश्वर पर आपको जैसे पहले विश्वास करते थे दोसों विश्वास उशी तरह करना है जिहा दोसों इश्वर में आपको शमे देना है इश्वर के भक्ति के लिए आपको शमे जरूर ही निकालना है चाहे आप कितना भी बड़े इंशान क्यो हनुमान जी हमारी जुनकाल में जो भी घटनाई हो रही है वो हम नहीं कर रहे हैं यह तो आप कर रहे हैं बश हम जरिया हैं आपके जी हाँ दोसों और यह भी कहना कि महाबली हनुमान जी अब हमारे कदम कोई इश्री गलत रास्ते पर जाने मत देना जिनसे हमारे आने वाला जीवन खराब हो जाए, बश्व आपकी चर्णों में हमें रहना है, हमें अपने चर्णों में जगधी जीए, दोस्तों अगर आप इस्वी कारी करेंगे, तो दोस्तों यकीन मानिए, आपकी जुनकाल में जो भी शंकट है, जो भी कश्ठ है वे शबी दूर होंगे, शाती महा लाइक कीजिएगा और चनल पर भी नए हैं तो दोसों महावली हर्मान जी के भग शबी चनल को शब्सक्राइब कर लें और दोसों बैल आइकन को प्रेश करना बिल्कुल ना भूलें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे